दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम delhi deled entrance exam के लिए साइंस के मोस्ट इंपॉर्टेंट 30 क्वेश्चंस करने वाले हैं। और दोस्तों, इससे एक प्रकार से आप लोग टेस्ट मान लीजिएगा, क्योंकि आपकी एग्जाम में भी दोस्तों 30 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जिसमें 10 क्वेश्चंस फिजिक्स, 10 क्वेश्चन बायो और 10 क्वेश्चन केमिस्ट्री से होंगे। तो आज के इस वीडियो में जो मैं आपको 30 क्वेश्चंस करवाने वाला हूँ ना, ये दोस्तों मिक्स है, केमिस्ट्री बायो और फिजिक्स मिक्स है। तो आप लोग चेक कीजिएगा कि आपके 30 में से कितने क्वेश्चन सही हुए, क्योंकि दोस्तों इससे आपको पता लग पाएगा कि आप कितने स्कोर कर पाएंगे एग्जाम में, ठीक है ना। तो ये एक बेस्ट तरीका है। क्वेश्चन नंबर 1, जीवन की उत्पत्ति विकास में रासायनिक विकास का सिद्धांत का प्रतिपादन करता कौन है? ठीक है ना, इस सिद्धांत की खोज किसने की थी? तो सही आंसर होगा अलेक्जेंडर ओपरिन ने। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, भार, वेट का एसआई यूनिट क्या होता है, वेट को किस में मापा जाता है? तो यहां पर दोस्तों आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। देखिए वेट और फोर्स का एसआई यूनिट दोस्तों न्यूटन होता है और मास का एसआई यूनिट किलोग्राम होता है और दोस्तों रेजिस्टेंस का एसआई यूनिट ओम होता है। और दोस्तों देखिए यहाँ पर विद्युत शक्ति, विद्युत शक्ति का एसआई यूनिट वॉट होता है। और अगर आपसे पूछा जाए कि लेंस की शक्ति, लेंस की पावर का एसआई यूनिट डायोप्टर होता है। और अगर आपसे पूछा जाए कि इंजन की शक्ति को किस में मापा जाता है, तो हॉर्स पावर में मापा जाता है। और ये वॉट दोस्तों जेम्स वॉट के नाम पर रखा गया है, याद कर लीजिएगा, इसलिए इसमें आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा कि शक्ति का एसआई यूनिट वॉट ही होता है, सबका अलग अलग होता है। हड्डी किस प्रकार के टिश्यू है? तो ये दोस्तों कनेक्टिव टिश्यू है, संयोजी ऊतक है। पौधे प्रकाश की ओर किस हार्मोन के कारण झुक जाते हैं? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑक्सिन, ठीक है ना। ये फैटो हार्मोन भी कहते हैं हम। पादप हार्मोन के बारे में मैंने बिहार d.el.ed की क्लासेस में करवाया, क्योंकि सिलेबस बिल्कुल सेम है। तो अगर आप चेक करना चाहते हैं तो आप लोग प्लेलिस्ट को चेक कर लीजिएगा, वहां पर आपको मिल जाएगा, ठीक ना। कवक की कोशिका भित्ति जो फंगस होती है, इसकी सेल वॉल किसकी बनी होती है? तो इसकी सेल वॉल दोस्तों काइटिन की बनी होती है। और अगर आपसे पूछा जाए दोस्तों कि पादप प्लांट्स की जो सेल वॉल होती है, कोशिका भित्ति, ये किसकी बनी होती है? तो ये सेल्यूलोज की बनी होती है, ये भी पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्रोमोजोम में क्रोमेडे-, क्रोमेटिड्स जिस बिंदु पर संलग्न कनेक्ट रहता है उसे किस नाम से जाना जाता है? तो उसे दोस्तों सेंट्रोमियर कहते हैं, याद कर लीजिएगा। सबसे कठोर पदार्थ कौन है? तो सबसे कठोर पदार्थ दोस्तों हीरा है। किस विटामिन की कमी से ब्लड थक्का नहीं जमता? आ, कल ही मैंने आपको बताया था, विटामिन के की कमी से। देखिए दोस्तों किस विटामिन की कमी से कौन सा रोग होता है, इसका दोस्तों मैंने एक ट्रिक बनाया है और बहुत ही आप इजीली याद कर सकते हैं। तो ये है दोस्तों हमारा ट्रिक। ट्रिक देखिए पढ़ते हैं इसे, A R B B C से स्कर्वी, डी से रिकेटस, मतलब ये याद कर लेना है, A R B B C से स्कर्वी, डी से रिकेटस। अब समझते हैं, देखिए विटामिन ए की कमी से दोस्तों रतौंधी होता है, ठीक ना। तो मैंने इसे आर से डिनोट किया है और रतौंधी को हम इंग्लिश में नाइट ब्लाइंडनेस कहते हैं, ठीक ना। और बी से बेरी बेरी रोग होता है, सी से स्कर्वी होता है और डी से रिकेटस होता है। तो याद कर सकते हैं A R B B C से स्कर्वी, डी आर, ठीक ना। बाकी भी विटामिन के के बारे में तो पता ही है, ईजिली है, और ई का भी आप लोग याद कर लीजिएगा।
बाकी कंफ्यूजन इन्हीं चारों में होता है, तो इस तरीके से याद कर सकते हैं। A R B B, C से स्कर्वी, डी आर रिकेटस। अब देखिए, अगर दोस्तों मैं आपसे पूछता हूं कि कौन सी विटामिन की कमी से कौन सा रोग होता है, तो आप इजीली बता सकते हैं A R B B, C से स्कर्वी, डी आर रिकेटस। तो ए से रतौंधी होता है, ठीक है ना, जिसे नाइट ब्लाइंडनेस कहते हैं। उसके बाद A R B B, B से बेरी बेरी, उसके बाद सी से स्कर्वी और डी से रिकेटस, और विटामिन के की कमी से रक्त का थक्का नहीं जमता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्लीचिंग पाउडर का उपयोग किस लिए किया जाता है? तो ब्लीचिंग पाउडर का उपयोग दोस्तों पेयजल को शुद्ध करने के लिए किया जाता है। फूल के किस भाग को अंडप कहा जाता है? तो मादा भाग को। देखिए मादा भाग कौन सा होता है दोस्तों? तो ये होता है मादा भाग, इसके अंतर्गत वर्ती, काग्रवर्तिका और अंडाशय आ जाता है। और इंग्लिश में आप लोग देख सकते हैं ये है, ये है मादा भाग। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, आधुनिक आवर्त सारणी मॉडर्न पीरियोडिक टेबल की तीसरी और आठवीं ग्रुप में कौन सा गैस को रखा गया है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑर्गन गैस को। और देखिए मॉडर्न पीरियोडिक टेबल से क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसके फादर कौन है और टोटल कितने ग्रुप है और टोटल कितने पीरियड्स हैं। तो आप सभी जानते हैं टोटल 18 ग्रुप है मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में और इसमें टोटल 7 पीरियड्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है सी ओ टू कार्बन डाइऑक्साइड में कार्बन का कितना प्रतिशत होता है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों 27.3%। देखिए इनके बीच अंतर दोस्तों आप लोग जरूर पढ़ के जाना कि जो मेंडलीव की जो आवर्त सारणी है, पीरियोडिक टेबल है, इसमें जो एलिमेंट्स है उसको कैसे सजाया गया, अरेंज किया गया है और मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में कैसे अरेंज किया गया है, ठीक ना, क्या आधार है इनका, क्योंकि इससे एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, आधुनिक आवर्त सारणी मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में धातुओं को जो मेटल्स है उसको किस ओर रखा गया है? तो लेफ्ट साइड में। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, प्रोपेन का रासायनिक सूत्र क्या है? सही आंसर होगा दोस्तों C three H eight. Next question है, ड्राई सेल में ऊर्जा किस रूप में संग्रहित रहती है? ठीक है ना, तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों रासायनिक ऊर्जा के रूप में। देखिए जिस सेल का यूज दोस्तों मोबाइल फोन और टॉर्च में किया जाता है उसे हम ड्राई सेल के नाम से जानते हैं, और जो उसमें एनर्जी जमा होता है ना उसे हम केमिकल एनर्जी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, तारों में प्लाज्मा बनने का मुख्य कारण क्या है? उच्च ताप, ठीक है ना। और देखिए आपको पता होना चाहिए दोस्तों, एग्जाम में ये भी पूछा जाता है कि अभी तक पदार्थ की कुल कितनी अवस्थाएं खोजी जा चुकी है। तो पदार्थ की दोस्तों कुल छह अवस्थाएं अवस्थाएं खोजी जा चुकी है, जिसमें से तीन तो आपको पता ही है, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस, और फोर्थ प्लाज्मा होता है। और देखिए पदार्थ की जो फिफ्थ अवस्था होती है इसे दोस्तों हम बोस आइंस्टीन कंडेंसेट्स के नाम से जानते हैं, क्योंकि इसकी खोज भारत के एक वैज्ञानिक जिनका नाम बोस से स्टार्ट होता है और आइंस्टीन ने मिलकर किया था, इसलिए उन्हीं दोनों के नाम पर रखा गया है। और जो नेक्स्ट है छठी अवस्था, इसे नासा ने रिसर्च किया था, खोज की थी, इसे हम फॉर्मोनिक कंडेंसेट्स के नाम से जानते हैं। तो इनमें से एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे ही आएंगे, तो प्लीज़ इन छह अवस्थाओं को याद कर लीजिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर होगा दोस्तों ऑक्सीजन के कारण नीला दिखाई देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारे शरीर, सॉरी, हम लोग के शरीर में भोजन का संग्रहण किस रूप में होता है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ग्लाइकोजन के रूप में। याद कर लीजिएगा, ग्लाइकोजन के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है ऑडोमीटर का प्रयोग किस कार्य के लिए किया जाता है? तो ऑडोमीटर का उपयोग दोस्तों जो व्हीकल्स होते हैं तो उसकी दूरी मापने के लिए किया जाता है। और आपने बाइक में देखे होंगे, ठीक है ना, बाइक में आगे में लगा हुआ होता है, घड़ी जैसा दिखता है, ठीक है ना, उसमें ऑडोमीटर होता है जिससे हमें पता चलता है कि कितनी दूरी इन्होंने तय की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वेग, वेलोसिटी में परिवर्तन की दर को दोस्तों हम क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर होगा त्वरण, एसिलरेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत प्रवाह, इलेक्ट्रिक करंट की एसआई यूनिट क्या है? ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इसे किसमें मापा जाता है? तो इसे दोस्तों एम्पियर में मापा जाता है, ये तो आपको पता ही है। लाफिंग गैस, इसे हम दोस्तों नाइट्रस ऑक्साइड भी कहते हैं, तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, टेस्टिस जो ग्लैंड होते हैं ना, इनसे कौन सा हार्मोन उत्सर्जित होता है? तो इसका सही आंसर होगा option C. Next question, sodium hydrogen carbonate को गर्म करने पर कौन सी गैस निकलती है? मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है। ऊर्जा को संरक्षित किस प्रकार से किया जा सकता है? तो ऊर्जा का संरक्षण नहीं किया जा सकता, ठीक है ना, इसका कंजर्वेशन नहीं किया जा सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेड नाइट्रेट को जोरदार ढंग से गर्म करने पर कौन सी गैस निकलती है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों option A, nitrogen oxide. Next question में पूछा गया है 20 परमाणु संख्या वाला तत्व किसके निर्माण करेगा? तो 20 परमाणु संख्या दोस्तों किसकी होता है? कैल्शियम का होता है, और ये दोस्तों एल्कलाइन ऑक्साइड का निर्माण करता है, ठीक है ना। एल्कलाइन, क्षारीय को हम इंग्लिश में एल्कलाइन कहते हैं और ऑक्साइड को इंग्लिश में ऑक्साइड ही कहते हैं, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है यदि किसी सॉल्यूशन से नीला लिटमस लाल रंग में परिवर्तित हो जाता है तो उसका पीएच मान क्या होगा? तो उसका पीएच मान दोस्तों 6 होगा। देखिए यहाँ पर दोस्तों प्लीज आप लोग ध्यान से समझिएगा, the solution would be acidic when blue litmus paper turns red in colour. इसमें कहा गया है कि जब दोस्तों ब्लू लिटमस पेपर रेड में चेंज हो जाता है तो जो वाटर का जो घोल होगा ना सॉल्यूशन, ये अम्लीय होगा, एसिडिक होगा। और हमारा क्वेश्चन भी तो यही था, क्वेश्चन इतना घुमाकर पूछा गया था। देखिए मैं फिर से रीड करता हूं, यदि किसी सॉल्यूशन से मतलब वाटर के घोल से नीला लिटमस लाल रंग में चेंज हो जाता है तो उसका पीएच मान कितना होगा। अब देखिए यहां पर क्वेश्चन कितना घुमाकर पूछा गया है, पीएच मान पूछ लिया गया है, ये नहीं पूछा गया कि जो वाटर का घोल होगा ये एसिडिक होगा या अल्कलाइन होगा। देखिए पीएच मान डायरेक्ट पूछ लिया गया है, तो इसलिए यहाँ पर मैं थोड़ा सा समझाने के लिए पीएच स्केल लाया हूँ, और पीएच स्केल की खोज सोरेनसन ने की थी, ठीक है ना। तो देखिए क्वेश्चन में कहा क्या गया है कि जब ब्लू लिटमस पेपर लाल में चेंज हो जाता है, ठीक ना, उस वाले क्वेश्चन में, तो उसका पीएच मान क्या होगा। तो सबसे पहले तो देखिए इसमें कहा क्या है कि वो जो घोल है ये एसिडिक होगा। तो यहाँ पर समझिए आप लोग, जिस भी वाटर सॉल्यूशन का घोल दोस्तों अगर एसिडिक होगा ना, मतलब कहने का मतलब ये है कि जिस भी सॉल्यूशन का पीएच मान सात से कम होगा तो वो अम्लीय होगा, ठीक है ना, अम्लीय होगा। तो इस तरह तरीके से आप लोग समझ सकते हैं कि ये एसिडिक है, तो वहां पर पीएच मान छः था ना, आंसर हमारा क्या था, छः था, तो वो अम्लीय था, तो सात से कम था, तो सही आंसर था। तो इस तरीके से समझ सकते हैं, क्वेश्चन घुमाकर पूछेंगे। अब मान लीजिए क्वेश्चन ये पूछ लिया जाता है कि when red litmus paper turns blue in colour, तो what is the pH value, क्या पीएच वैल्यू होगा उसका। तो वो जो घोल है वो तो क्षारीय हो जाएगा ना, तो क्षार का पीएच वैल्यू सात से अधिक होता है, तो आपको सात से अधिक ही बताना है, कम नहीं ऑप्शन में होगा, ये देखना है आपको, कम भी होगा और ज़्यादा भी होगा, तो आपको समझ कर ही बताना है, ठीक है ना। तो इस तरीके से प्लीज़ इसे आप लोग रीड कर लीजिएगा क्योंकि इससे क्वेश्चन आएंगे। और जिसका पीएच वैल्यू सात होता है उसे हम उदासीन कहते हैं, न्यूट्रल कहते हैं, ठीक है ना, जैसे वाटर का पीएच वैल्यू सात होता है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है दोस्तों, किसी तने हुए रबर बैंड में कौन सी ऊर्जा होगी। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों स्थितिज ऊर्जा। स्थितिज ऊर्जा को दोस्तों हम इंग्लिश में पोटेंशियल एनर्जी कहते हैं और गतिज ऊर्जा को हम इंग्लिश में काइनेटिक एनर्जी कहते हैं और यांत्रिक ऊर्जा को हम मैकेनिकल एनर्जी कहते हैं। तो इससे दोस्तों मैं एक एग्जांपल के माध्यम से आपको समझाता हूँ। देखिए यहाँ पर दोस्तों उठाया हुआ हथौड़ा है, ठीक है ना, तो उठाया हुआ हथौड़ा है किस लिए, किसी काम के लिए, तो यहाँ पर कार्य होना है, मतलब इसमें वो ऊर्जा संभावित है, ठीक है ना, तो इसे हम पोटेंशियल एनर्जी कहेंगे। और जहां पर दोस्तों कार्य प्रगति पर है, हो रहा है, तो फिर उसे दोस्तों हम काइनेटिक एनर्जी कहेंगे, और जहां पर कार्य हो चुका है उसे हम मैकेनिकल एनर्जी कहते हैं। अब देखिए दूसरा एग्जाम्पल, जैसे यहां पर तीर ताना हुआ है, ठीक है ना, तो यहां पर तीर में वो कार्य करने की क्षमता है, वो पोटेंशियल है, ठीक है ना, वो संभावित ऊर्जा है, तो उसे हम क्या कहेंगे, पोटेंशियल एनर्जी कहेंगे, स्थितिज ऊर्जा कहेंगे। और यहाँ पर तीर जो है छोड़ दिया है, तो यहाँ पर ये काइनेटिक एनर्जी हो गया और जाकर लग गया तो काम हो चुका है, इसका मतलब ये है कि मैकेनिकल एनर्जी उसे कहेंगे हम, यांत्रिक ऊर्जा, ठीक है ना। तो इस तरीके से समझना है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है किस वर्ग के पौधे को एम्फीबिया वर्ग में, एम्फीबिया वर्ग पौधा कहा जाता है। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ब्रायोफाइटा, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। वायु का निरपेक्ष अपवर्तक सूचकांक कितनी है दोस्तों, इसे हम इंग्लिश में एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कहते हैं। तो सबसे पहले हम समझते हैं दोस्तों एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता क्या है, क्योंकि ये दोस्तों आपने क्लास टेंथ में पढ़ रखे हैं। देखिए इससे दोस्तों आप लोग पढ़ लीजिएगा, आपको ईजिली समझ में आ जाएगा कि एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है। और देखिए इससे दोस्तों आप लोग जरूर याद, याद कर लीजिएगा, ठीक है ना, क्योंकि इससे क्वेश्चंस एक दो आएंगे ही आएंगे एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया शरीर में रक्त के अंतर्गत कौन से भाग पदार्थों का परिवहन करते हैं। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों प्लाज्मा। सो थैंक यू दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम यहीं तक क्वेश्चंस करते हैं और आप सभी स्टूडेंट दोस्तों आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर जरूर बताइएगा।